ओटीं मुंबाई 2023 बिग ट्रावल ट्रेज्ट शो इन एशिया एशिया के सबसे बड़े ट्रावेल ट्रेज्ट शो ओटीं मुंबाई 2023 का शुभारंब मुंबई के बांदरा स्थित जियो वर्ड कंवेंशन सेंटर में एशिया के सबसे बड़े ट्रवल ट्रेड शो का आयोजन तीन दिन के लिए किया गया है दो फरवरी से शुरू हुआ है ट्रेड शो चार फरवरी तक चलेगा इस एक्जिबिशन में बारा सौ पचास से अधेक एडिटर एवं पचास देशों के तीस से अधेक राज्य शामिल हुए हैं इस ट्रवल ट्रेड मेला का आयोजन पेटीम के सीओ संजीव अगरवाल ने किया है बेलाएं इस एवल्डी से शेखा बटेडी इस एव्भाल को से शुरू अभल कैनि ट्रेरिम सेखाषब के काईस्ट एंद एज आगाम्र कर आग दो कि एंद भी आगार हिए mớiन से भी आगे んな है कि एंदेन झालम है टीक विड़क टिये और आगे आगे अव स स्वर कॉनुड कर डागे में ठीका फिंदयोंक टागे कर फड़ह है कर आगे ंज रमाल व nep स्वर के वੰ धिंदयोमृ कर बोर इंद कि बहुत एंटर्ट कि बहुत कि एंटर एपन जAR तो एंट्र वहते हैं जाह हो इंक लग एंट झीजवर्ण थांटर्ट एंटोर्व प्रूल जोर्डिश कि जा खुट एंट वाउड झाउय को लुकल इंट टूरिम एंटर्व।ूर्ण कि एंट्र एंट्ट टूर्ड इंटना I'm sure many of you have already been there but for those people who have not been there come and experience the Maldives we have got a very good experience for each one of you look forward to welcoming you in in the Maldives thank you thank you thank you नमस्ते मेरा नाम संजीव अगर्वाल है मैं फेरफेस्ट मीडिया लिमिटेड जो इस प्रदर्शनी के और्गनाइजर है उसका पाउंडर और चेर्मन हूँ यह OTM नामक प्रदर्शनेडी यह एशिया की सबसे बड़ी परियतन की प्रदर्शनी है जिसमें शारे विश्व से पचास देशों से पाउस्पेंट्स आये हैं और सारे भारतवर्स से करीब 30 स्टेट्स से पाउस्पेंट्स आये हैं यह जियो कन्वेंचन सेटर में दो फ्लोर पे यह हाउस फुल है बिलकुल यह ग्राउंड फ्लोर पे इंटरनेशनल पाउस्पेंट्स है और उपर की थर् सजार सारे भारतवर्श से जो बायर हैं उनको एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो आकर यहां पर जो सेलर्स हैं जो अपने डिस्मिनेशन को बेच रहे हैं उनके साथ इंट्रेक्शन करेंगे बोलसेल डील करेंगे और ये कोविट के बाद फुल फलेजट बहुत बड़े रूप में हो रही है तो ये बहुत एक खुशी का हमारे लिए मौका है क्योंकि गत दो बड़्शों में कोविट पैंडेमिक की वज़े से टूरिजम इंडस्ट्री को काफी नुपसान हुआ है पर अभी ये प्रदर्शनी को देखके ऐसा लगता है कि वो पूरा बाउंस बैक कर गया ह है और अभी पूरे चोरदार एक तरीके से मार्केट वापस उबर के आया है जो डोमेस्टिक और जो अंतर देशिये जो विदेशों में जो बाहरती जाते हैं ये दोनों ही मार्केट काफी गरम है अभी तो देखो बहुत से कंट्री प्रमोट कर रही है और उसमें बहुत से अभी कंट्री में ऐसा है कि भी स्पेशल आफर है प्राइसेज अच्छी है एर टिकट का भी थोड़ा भाव जादा है क्योंकि वो अभी लॉस रिकवर कर रहे हैं अपना पहले का लेकिन फिर भी अभी लोगों में काफी उत्सा है तो जो अभी अफोर्ट कर सकते हैं वो ट्रैवल कर रहे हैं और विदिन इंडिया भी अभी कोविट के वक्त ऐसा सब ने डिसकवर किया कि बहुत अच्छे अच्छी रेस्टिनेशन्स है और उसमें भी यहां के लोग जो पहले विदेशी जो बार से आते थे इस पे ऐस पे अभी इंडियां मरकेट पे इपटन भी यह जिए है यह इसमें बारह हजार पाच्सो पार्रेंट से और यह पचास अब आख और विद यह पचास देशने प्रफर चेंस अचिशन हैं जवाटर चेहरता है इंट्रीपरिश कर्सेर मिर्वाटवार्ट प्राइटेश्ट करते हैं जब रखनें जारेश साय विरशवागत थे कर देद रहें टुप्राइश्टू कर्सेट इंट रहे हैं जारेश्यार चाहिजिए सम्क्राइश इनौर ऑ्स अपर ढूरीब्सुन सब्सक्राइब कर दिए जेकिन आपना अपना सब्सक्राइब कर दोगान आपना बटान इसम हुग तो प्रद्ध इने को फायदा फी आए आल यहां तो तोगेदर अबालास मालाव औलाव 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 अव्ट औली the new products are members which are 3000 in India are always looking for new destinations new ways of working for school that we have seen that people want to collaborate more they want to you know meet face to face with the new people who have come into this business at this time and also reconnect with the old ones because the three years has been a very long period so a lot of people have lost touch so I think a platform look or TM is a very यज सability we're working forward and building your businesses because I think travel is all about experiences and we need to create those experiences and only a travel agent can do that but it has to be done with partnership and collaboration with other destinations and DMCs and NTOs of different countries so I think that this OTM brings you a huge opportunity to do that and we need to keep evolving in tourism because tourism is always evolving you cannot have the same medicine every day like tourism tourism has to be different because every time I go to a country or I visit any state or even if I come to Mumbai I need to go to some other destination I can't keep going to a repeat destination so we need to create this for the traveler to enjoy I always say tourism is about repeat customer you know you just can't go to a country once and say tourism is done you need to keep coming back so we need to be the ambassadors of our own country and also spread the word of tourism one thing which I want to say is tourism doesn't have boundaries we need to build on it tourism we saw during COVID time we could not control the virus though the border was closed because the virus doesn't need a boarding card so we need to keep our borders open and move forward to develop tourism